स्वागत है आप सभी का मेरे इस channel the divine power double one double one में। तो दोस्तों कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे अपनी लाइफ में। शादी आने वाली है, मुझे भुलाना मत भूलना। <laughs> तो चलें अभी हम चेक करते हैं कि जिस पर्सन की आप इतने टाइम से वेट कर रहे हो, जिनसे आप बहुत प्यार करते हो, जिनकी जिनको आप दुआओं में मांग रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो, तो अभी हम ये चेक करेंगे कि उनका दिल आपके लिए उनको क्या कहता है। आज हम उनकी दिल की धड़कन सुनने वाले हैं, उनकी दिल की बातों को, जो छुपी भावनाएं हैं उनको जानने वाले हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। रीडिंग जर्नल है, सीधा पर आपने ध्यान नहीं देना है। वीडियो के साथ आपको एंड तक बने रहने के लिए प्लेबैक स्पीड को थोड़ा सा बढ़ा लेना है। वीडियो को आपने देखना है एंड तक। जर्नल रीडिंग होती है, ठीक है जी, एंड इसको कोई भी देख सकता है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं होती है, ठीक है। तो चले निकाल लीजिए अपने पर्सन की पिक्चर को। ओ वाओ, लवर्स कार्ड आपकी तरफ आते हुए दिख रहे हैं। तो यहाँ मुझे लवर्स कार्ड की ऊर्जा ये बता रही है कि आप दोनों का जो रिलेशन है वो डेस्टाइन है। पास में आप दोनों लवर्स थे, हाथों में हाथ लेकर आप दोनों ने कुछ वादे किए थे कि हम सात जन्मों तक साथ रहेंगे, लेकिन ये जो ब्लॉकेजेस दिखाई दे रहा है मे बी उसके कारण आप दोनों का मिलन पिछले जन्म में नहीं हुआ है, इसलिए आप इस व्यक्ति से मिले हो एंड इस जन्म में आपको इस जर्नी को कंप्लीट करना है। अब उस जर्नी को कंप्लीट करने के लिए आपको तो यूनिवर्स अपनी तरफ ले आए हैं, आपको अपनी तरफ कनेक्ट कर लिया है, लेकिन आपके पर्सन अभी इस समय इस चीज़ को लेकर अवेयर नहीं है। तो चलें देखते हैं यूनिवर्स हमें आगे का क्या बताते हैं। तो यूनिवर्स इस समय मेरे व्यूवर्स अपने पर्सन की पिक्चर को देखिए, उनका नाम लीजिए, तो बताइए यूनिवर्स मेरे व्यूवर्स इस समय जो ये वीडियो देख रहे हैं उनके पार्टनर का जो दिल है, हुँ? मेरे व्यूवर्स का दिल तो धड़कता है उनके नाम से ही, एक मैसेज से ही, एक कॉल से ही। तो उनका दिल मेरे व्यूवर्स के लिए क्या कहता है, सही गाइड कीजिएगा, डिवाइन मैसेज दीजिएगा मेरे व्यूवर्स को। तो चले मैं कार्ड्स निकालती हूँ और देखते हैं कि यूनिवर्स हमको क्या बताते हैं, ठीक है। Let's start. Ten of wands आया है, ये आपकी एनर्जी निकल के आई है। अरे ये तो बड़ा ही मज़ा आ गया। जब ऐसे कार्ड आते हैं ना तो मज़ा सा आ जाता है, कसम से बड़ा अच्छा लगता है मुझे जब कपल कार्ड आता है। एंड ना मुझे डर लगता है जब मैं शफलिंग करती हूँ कि कुछ ऐसे कार्ड्स ना आ जाए, मेरे व्यूअर्स निराश ना हो जाएं। तो मैं बहुत सारी दुआएं मांगती हूँ कि यूनिवर्स में रीडिंग करने जा रही हूँ तो प्लीज़ अच्छे अच्छे से कार्ड दीजिएगा और मेरे जो व्यूअर्स हैं उनको सही गाइड कीजिएगा। ओके मैजिशियन, आपने इस पर्सन को मैनिफेस्ट किया है। फाइव नंबर दो बार आया है तो फाइव नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। फाइव नंबर का कुछ इस तरह से हो सकता है, या तो आपका बर्थडे हो सकता है, या फाइव इयर्स हो गए हैं, फाइव डेज़ हुए हैं, फाइव वीक्स हो गए हैं आपको अपने पार्टनर की वेट करते हुए। वर्ल्ड कार्ड आया है तो ऑल जोडियक साइन इस, इसमें रहेंगे। मैसेज आने वाला है। हम्म ओहो, ये तो मैं बिल्कुल नहीं चाहती हूँ, लेकिन ये कार्ड आता ज़रूर है। फाइव नंबर तीन बार आया है तो फाइव नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। तो जैसे एट ऑफ वैंड्स आया है तो हो सकता है कि आपको पाँच दिनों के अंदर आपके पर्सन की कॉल आ जाए, या मई का मंथ आने वाला है तो मई में आपके रीयूनियन हो सकता है। बातचीत बंद है, एम्परर की पोजीशन पे हैं। ब्यूटीफुल कार्ड आए हैं my dear beautiful viewers. Hmm destined relation है। पहले कौन सा कार्ड आया था जो हमने स्टार्टिंग करा था? लवर्स का, है ना। तो चलें अब हम देखते हैं कि ऑल जोडियक साइन इसमें रहेंगे। वेट, आई होप आपको कार्ड्स विजिबल हैं। रुको, हम्म यहाँ पे कुछ जो साइन है जो मुझे इंपॉर्टेंट लग रहे हैं वो है Aries, Leo, Sagittarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Virgo and Capricorn. Okay, तो यहाँ मुझे कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है कि आप दोनों की बातचीत फ़िलहाल बंद है एंड काफ़ी टाइम से बंद है, जो कि मुझे बहुत दुख देती है जब मुझे पता चलता है कि आप लोगों का अभी तक रीयूनियन नहीं हुआ है, बातचीत स्टार्ट नहीं हुई है, आपके पर्सन ने आपको अनब्लॉक नहीं किया है, तो मुझे बहुत पेन होता है, मुझे अच्छा नहीं लगता है। क्योंकि जब हम किसी से घंटों बातें करते हैं फिर वही घंटे खाली जाते हैं एंड काटने को दौड़ते हैं, वो सिचुएशन मुझे पता है कैसी होती है। आप काफ़ी टाइम से अपने पर्सन का कॉल मैसेज की वेट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो। आपकी फीलिंग देखी जाए तो आप यहाँ मुझे इस तरह से लग रहा है कि आप अपने पार्टनर से उम्मीद खो चुके हो एंड हर्मिट कार्ड की एनर्जी बता रही है कि कहीं ना कहीं आप काफ़ी बर्डन फील कर रहे हो। आप एक एक पल में आपको होप आती है कि यस वो वापस आएगा, लेकिन दूसरे ही पल आपका दिल और दिमाग कहता है कि वो नहीं आएगा। लेकिन जैसे मैंने बात करी थी कि आपके पर्सन के दिल, आपके पर्सन का दिल उनसे क्या कहता है, तो आपके पर्सन का दिल भी इसी तरह से इसी सिचुएशन में है। आपके पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे मिलना चाहते हैं, आपको हक करना चाहते हैं, किस करना चाहते हैं, बहुत प्यार करना चाहते हैं। किंग ऑफ पेंटिकल की एनर्जी बता रही है, ये दुनिया भर की खुशियाँ आपकी झोली में डालना चाहते हैं, आपको सर आंखों पर बिठा के रखना चाहते हैं। लेकिन यहाँ मुझे जो नज़र आ रहा है, जैसे कि यहाँ पे फैमिली कार्ड आया है, तो हो सकता है कि आप दोनों के बीच में थर्ड पार्टी फैमिली मुझे दिखाई दे रही है। हो सकता है कि आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए ये रीडिंग देख रहे हो तो आपका कोई कोर्ट केस चलता हुआ भी मुझे नज़र आ रहा है। इस समय आप दोनों सेपरेशन में तो हो, लेकिन कहीं ना कहीं आपके पर्सन के दिल में आपके लिए प्यार बहुत है।
दिल और दिमाग में जंग चलती रहती है, लेकिन फिर भी ये आपकी वेट करते हैं। इनको ऐसे लगता है, ये कहीं ना कहीं अंदर से चाहते हैं कि काश आप उनको मैसेज कर दो, काश आप उनको कोई फ़ोन कर दो। कहीं ना कहीं ये रिग्रेट फील करते हुए भी नज़र आ रहे हैं। फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी बता रही है कि पास्ट की बातों को लेकर ये आपके पर्सन आज भी पास्ट में ही खड़े हैं, पास्ट को ज़्यादा देखते हैं, फ्यूचर की ओर देखने की जगह वे पास्ट में ज़्यादा रहते हैं। एक साइकिल है जो आप दोनों के बीच घूमता रहता है। आपको लेकर काफ़ी इमोशनल है, आपसे दूर नहीं रहा जा रहा है, आपको बहुत मिस करते हुए भी नज़र आ रहे हैं। थर्ड पार्टी के कारण आपके पर्सन आपसे दूर हुए हैं एंड जहाँ तक मुझे लग रहा है कि ये इस समय उस थर्ड पार्टी के साथ भी खुश नहीं है। इस समय आपके पार्टनर अकेले हैं, सोच रहे हैं कि जिसके कारण मैंने उसको छोड़ा तो आज फिर मैं खुश क्यों नहीं हूँ, मेरे चेहरे पे वो हंसी क्यों नहीं है, मुझे सुकून क्यों नहीं है, मुझे रातों को नींद क्यों नहीं आती है, मेरा मन भारी क्यों रहता है। काफ़ी बर्डन फील करते हैं एंड बार बार अपने आप से ये क्वेश्चन पूछते हैं। आपसे दूर जाने का इनको बहुत दुख है, आपको बहुत मिस करते हैं, बहुत भारी मन से ये आपके साथ, आपसे इन्होंने दूरी बनाई है। थर्ड पार्टी के साथ भी ये खुश नहीं है। कुछ नंबर मुझे यहाँ पे इम्पोर्टेंट दिखाई दे रहे हैं, हो सकता है ये नंबर आपके लिए इम्पोर्टेंट हो। Number seven, number thirteen, twenty eight, one, ten and eleven number आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। हो सकता है कि आपका बर्थडे हो सकता है इन डेट्स में, या आपके पर्सन का, या आने वाले समय में ये डेट्स आपके लिए कुछ इम्पोर्टेंट हो सकती हैं। कुछ मंथ भी मुझे यहाँ पे इम्पोर्टेंट दिखाई दे रहे हैं। जून का मंथ दिखाई दे रहा है, जुलाई का मंथ दिखाई दे रहा है, अक्टूबर और दिसंबर का मंथ मुझे यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहा है। हो सकता है कि इन ये मंथ्स आप में या आपका या आपके पार्टनर का बर्थडे हो सकता है, या ये वो मंथ हो जिस मंथ में आप दोनों अलग हुए हों, या आने वाले समय में ये मंथ्स आपके लिए खुशखबरी लेकर आ सकते हैं, जो मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो आपके पर्सन के दिल में, आपके पर्सन का दिल उनको बार बार आपकी तरफ धकेलता है। आपके पर्सन का दिल उनको बार बार कहता है कि यूनिवर्स ने तुम्हें वो प्यार दिया था, लेकिन तुमने थर्ड पार्टी के कारण उस प्यार को ख़त्म कर दिया, उसका दिल तोड़ दिया। एंड यहाँ पे कुछ इस तरह से भी दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन में ईगो बहुत हो सकती है। इस ईगो के रहते भी आपके पर्सन आपसे दूर गए हैं, लेकिन अब आपके पार्टनर इस सिचुएशन से निकलते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे बॉटम ऑफ द कप कौन सा कार्ड आया है, ये आया है टू ऑफ कप्स। बहुत प्यारा कार्ड है, बहुत प्यारी एनर्जी है एंड ये रूल कर रहा है इस पूरी एनर्जी पे, इस पूरी रीडिंग पे आपके पार्टनर आपको अपनी फैमिली में लेके आना चाहते हैं, ये आपको अपने प्यार का कप देना चाहते हैं, क्योंकि इनको कहीं ना कहीं पता है कि आप भी इनको दुआओं में मांग रहे हो, आप आज भी इनकी वेट कर रहे हो। हो सकता है आपका लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन हो एंड ऐसा भी लग रहा है कि आपके पर्सन ट्रैवल करके आपके पास आ सकते हैं। थर्ड पार्टी जैसे मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि फैमिली हो सकती है, फ्रेंड्स हो सकते हैं, इनकी खुद की ईगो हो सकती है, काम हो सकता है, टेन ऑफ किंग ऑफ पेंटिकल भी आया है। तो कहीं ना कहीं इस तरह भी लग रहा है कि हो सकता है कि इनका कोई लव पार्टनर हो या मेरे कुछ व्यूवर्स किसी मैरिड के साथ डील कर सकते हैं, या हो सकता है कि आप किसी मैरिड पर्सन के साथ डील कर रहे हो, या ऐसा भी सिनेरियो दिख रहा है कि आपका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो सकता है, ठीक है। तो हाई प्रिस्टेस का कार्ड भी यही बता रहा है कि आपके पर्सन इस जो एक एम्परर का एम्परर का पोजीशन होती है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है एंड आपके पर्सन एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी है, चाहे हाई प्रिस्टेस यहाँ पे फीमेल है चाहे मेल है, ये एक ऐसी पर्सनालिटी है जो हर किसी को अपनी मुट्ठी में करना जानती हैं। लेकिन जब बात आ जाती है आपकी तो ये वहाँ पे हार जाते हैं, अपनी फैमिली के आगे हार जाते हैं एंड अपने प्यार को कुर्बान कर देते हैं, जो मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। आपने इनको बहुत दुआओं में मांगा है, बहुत सारी मैनिफेस्टेशन टेक्निक भी करी है। अगर मुझे ऐसा भी कुछ आज नज़र आ रहा है कि मे बी आपके पार्टनर ने हाल फ़िलहाल किसी से टैरो रीडिंग ली है, इनको मे बी कुछ दिन पहले ही इस चीज़ का पता चला है कि पास्ट लाइफ रिलेशन होता है या ट्विन फ्लेम होते हैं, जिसके कारण ये किसी से बात करते हुए भी मुझे नज़र आ रहे हैं। एंड ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि या तो इन्होंने टैरो रीडिंग्स देखनी स्टार्ट करी है या इन्होंने किसी से टैरो रीडिंग ली है जिसमें उनको बताया गया है कि तुम अपने किसी ट्विन के साथ या सोलमेट के साथ डील कर रहे हो, क्योंकि ऐसा भी लग रहा है कि आपके पर्सन ने काफ़ी, अगर मैं बोलूँ तो येस डेफिनेटली इन्होंने आपसे मूव ऑन करने की पूरी कोशिश की है एंड आपको गोस्ट किया है, लेकिन ये आपसे मूव ऑन नहीं हो पाए हैं, जिसके कारण ये बहुत परेशान रहे हैं, इनका मन भारी रहा है, ये रातों को सो नहीं पाते थे, जिसके कारण हो सकता है कि यूनिवर्स की तरफ से इनके सामने कुछ ऐसे रील्स या ऐसी कोई वीडियो ला कर रखी हो, जिसके कारण यूनिवर्स चाहते हो कि आपको कि आपकी अवेकनिंग तो हो रही है, आप तो इस चीज़ से अवेयर हो गए हो, तो हो सकता है कि आपके पार्टनर को भी इस चीज़ के लिए अवेयर करने के लिए ऐसी चीज़ें दिखाई गई हों। तो मुझे यहाँ पे कुछ इस तरह से भी दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन ने कहीं ना कहीं से टैरो रीडिंग ली है। मतलब ज़रूरी नहीं टैरो रीडिंग ली है, हो सकता है ये किसी एस्ट्रोलॉजर के पास गए हों, जो भी मतलब जिस भी चीज़ में इनका ट्रस्ट होगा। मुझे इस तरह से लग रहा है कि इन्होंने कहीं ना कहीं से आप दोनों के रिलेशन के बारे में बातचीत की है। तो चलें अब हम करते हैं थोड़ी सी एडवाइस लेते हैं यूनिवर्स से कि यूनिवर्स आपको क्या बताते हैं कि अभी इस समय आपको क्या करने की ज़रूरत है। यस, आपके पर्सन के दिल में आज भी आपके लिए बहुत सारा प्यार है, एंड बहुत जल्दी वो आपकी तरफ आते हुए भी मुझे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जस्टिस कार्ड आया है, आपके रिलेशन में जस्टिस होता हुआ भी नज़र आ रहा है एंड आपकी तरफ कॉल मैसेज आता हुआ भी नज़र आ रहा है। फाइव डेज़ मुझे यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट दिखाई दे रहे हैं। तो यूनिवर्स दीजिए कार्ड और बताइए मेरे व्यूवर्स को आप क्या एडवाइस देना चाहोगे। बैलेंस बनाने को यूनिवर्स की बोल रहे हैं आपको कि अपनी लाइफ में बैलेंस बनाइए। यस, आपको अपनी लाइफ में बैलेंस बनाना है, आपको ऐसी सिचुएशन में नहीं रहना है जिसमें सिर्फ आप रो धो रहे हो, नेगेटिव सिचुएशन में नहीं रहना है। आपको क्वीन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी में आना है, जो कि बताती है कि जो हर कोई भी मुश्किल हो, कोई भी नेगेटिव सिचुएशन हो, आपको उस नेगेटिव सिचुएशन से बाहर आना है। जैसे किंग ऑफ स्वॉर्ड होता है, एक किंग की तरह, एक किंग होता है ना जो पूरी दुनिया पे राज करता है, वैसे ही यूनिवर्स आपको एडवाइस दे रहे हैं कि आपको अपने पर्सन की ओर ध्यान हटाकर अपनी ग्रोथ की ओर ध्यान देना है, क्योंकि यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल भी आया है। यस, आपको अपनी ग्रोथ की ओर ध्यान देने बताओ। यस, आपको क्वीन ऑफ पेंटिकल बनना है, क्वीन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी में आना है। आपको इस तरह अपने आप को कैरी करना है कि आपके पर्सन आपसे टाइम मांगे, ना कि आप उनके टाइम की वेट करो, उनके कॉल मैसेजेस की वेट करो। अब यूनिवर्स आपको ये एडवाइस दे रहे हैं, आपको किंग ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी में आना है, queen of king of pentacle की एनर्जी में आना है, अपने वर्क के ऊपर, अपने पैसे मनी के ऊपर, अपनी ग्रोथ के ऊपर, अपनी सेल्फ ग्रोथ के ऊपर सेल्फ केयर करनी है, सेल्फ लव करना है, सारी एनर्जी को अपने ऊपर लेके आना है। और आपको एडवाइस दी जा रही है, अगर आप अपने पर्सन को मैनिफेस्ट करना चाहते हो तो आपको पहले खुद से प्यार करना होगा। Wheel of fortune, yes, universe आपको बोल रहे हैं कि समय समय को बदलो, ये आपके हाथों में है। हम पास्ट को नहीं बदल सकते हैं, लेकिन फ्यूचर को हम ज़रूर बदल सकते हैं। तो यूनिवर्स आपको ये एडवाइस देना चाह रहे हैं कि आपके आगे बहुत सी अपॉर्चुनिटीज़ रखी जाएंगी, आपको इस कैद से बाहर आना है, इस नेगेटिव सिचुएशन से बाहर आते हुए आपको क्वीन ऑफ स्वॉर्ड और क्वीन ऑफ पेंटिकल की एनर्जी में आना है। कुछ नंबर एंड इनिशियल्स देखते हैं। तो यूनिवर्स आपको आपको बोल रहे हैं कि आपके पर्सन के दिल में आपके लिए बहुत प्यार है, आप दोनों को यूनिवर्स ने मिलाया है, बट यूनिवर्स देख रहे हैं कि आप अपनी ओर ध्यान नहीं दे रहे हैं, आप अपने पर्सन की वेट कर रहे हो, आज भी उनके कॉल मैसेज की वेट करते हो, उन पूरा फोकस, आपकी पूरी एनर्जी अपने पर्सन के ऊपर है। तो यूनिवर्स बोल रहे हैं कि आपको उस एनर्जी को अपने ऊपर लेके आना है, तब आप अपने पर्सन को मैनिफेस्ट कर लोगे। तो चलें जल्दी से हम कुछ नंबर निकालते हैं, ठीक है, और देखते हैं कि यूनिवर्स हमको क्या बताते हैं। ओके, समझ गए आप कि आपको क्या बोला जा रहा है। जी है, आपके नेम में जी हो सकता है, नंबर एट आया है, एट्टी फाइव का बर्थ हो सकता है आपका। नंबर टू है, नंबर फाइव है, फोर है, क्या हो रहा है, जी है, बी है, सी है, नंबर सिक्स आया है, नंबर नाइन है, सिक्सटी नाइन। बैलेंस कार्ड हमें दिखा था टेम्परेंस का, तो आपको अपनी लाइफ में बैलेंस बनाना है। आपके, अगर आप अपने एक्स की वेट कर रहे हो, ठीक है, जो आपके पार्टनर अभी इस समय आपके साथ नहीं है, तो हो सकता है कि वो वापस आ रहे हैं। फोर्टी सिक्स के हो सकते हो आप या आपके पार्टनर। एम है, बी है, वी है, एच। अगर कुछ भी बनेगा तो आपने कमेंट सेक्शन में उसको लिखना है। नंबर एट है, थ्री है, ज़ीरो है, थर्टी प्लस हो सकते हो, एस है। आई होप आपको विजिबल है कार्ड्स। नंबर सिक्स है, ई फिर से आया है, नंबर फाइव है, टी है, एफ है। कुछ भी बनेगा तो आपने उसको कमेंट सेक्शन में लिखना है, क्लेम करना है इस एनर्जी को। ओके, नंबर नाइन है, नंबर पी है, ओ सॉरी लेटर पी है, जी है, के है, किंग तो आ गया है हमारा, सी है। आपके पार्टनर की जी के बहुत अच्छी हो सकती है। नंबर वन है, नाइन्टी वन का बर्थ आपका हो सकता है। एट नंबर एटीन प्लस हो सकते हो। हो सकता है आपको ट्रिपल वन नंबर बहुत दिखता हो। मैंने इसके ऊपर पोस्ट डाल रखी है तो आप उसको चेक कर सकते हो, ठीक है। नंबर थ्री है, नंबर सेवन है, नाइन है, टू है। आई होप आपको विजिबल है, देख लीजिएगा अच्छे से, देख लो अच्छे से देख लो क्या बन रहा है। आपके पर्सन का पूरा नाम बन रहा है, उनके कार का नंबर है, मोबाइल नंबर है, आपका डेट ऑफ बर्थ है, आपके पार्टनर का डेट ऑफ बर्थ है, या आपके नाम के अंदर ये इनिशियल्स हो सकते हैं, या आपके पार्टनर के नाम के अंदर सर नेम हो, सर नेम के अंदर ये इनिशियल हो सकते हैं, कुछ भी आपके साथ मैच करता है, गाड़ी का नंबर, घर का नंबर, फ़ोन नंबर, कुछ भी कुछ मैच कर रहा है तो आपने कमेंट सेक्शन में लिखना है। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो आपने इसको लाइक तो करना है, वीडियो को शेयर भी करना है मुझे सपोर्ट करने के लिए। Thank you so much. अगर चैनल पे आए हो पहली बार तो इस चैनल को आपने करना है सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, बहुत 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 सारे प्यार के साथ, बहुत सारी दुआओं के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।